नमस्कार दोस्तों, वर्ष उन्नीस सौ छियानवे संतानवे में स्वीकृत हुई दौसा से गंगापुर सिटी की चौरानवे किलोमीटर लंबाई की छोटी सी रेल परियोजना को उस समय करीब 200 करोड़ रुपए के बजट में बनाया जाना था, लेकिन वक्त के साथ में इस परियोजना का इंतज़ार भी बढ़ता गया और लागत भी बढ़कर लगभग साढ़े नौ सौ करोड़ के आसपास पहुंच गई। और पिछले कुछ वर्षों से केंद्र सरकार के द्वारा अच्छा बजट दिए जाने से इस परियोजना का कार्य अब लगभग पूरा होने वाला है। वर्ष 2017 में दौसा से डीडवाना तक का सीआरएस पूर्व में लिया जा चुका है, लेकिन जो सेक्शन था इस पर एक बार फिर से हाल ही में इंजन चलाकर ट्रायल किया गया। और इससे पूर्व जो मार्च महीना था उसमें पिपलई से लालसोट के बीच में भी सीआरएस इस वर्ष किया जा चुका है। वहीं गंगापुर सिटी से पिपलई के बीच में 10 मार्च 2021 को सीआरएस कर लिया गया था। वहीं इस परियोजना की और राजस्थान की सबसे लंबी रेल सुरंग फिलहाल में निर्माणाधीन है, जिसका कि कार्य किया जा रहा है। दौसा से डीडवाना का 35 किलोमीटर ट्रैक पर 90 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से इंजन को दौड़ाया गया तथा इससे पूर्व दौसा गंगापुर रेल परियोजना पर कार्यरत डिप्टी चीफ इंजीनियर की अगुवाई में रेल कार्मिक दौसा से इंजन लेकर डीडवाना रेलवे स्टेशन तक पहुंचे तथा यहां पर रेलवे कर्मचारियों ने नारियल फोड़ने के बाद में इंजन का पूजन भी किया तथा यहां से दौसा डीडवाना से दौसा के बीच में स्पीड ट्रायल भी किया गया। ट्रायल के दौरान रेल इंजन की सीटी लगातार बजती रही। इस दौरान कई जगहों पर ट्रैक को चेक भी किया गया। करीब ढाई दशक से भी अधिक समय से लंबित पड़ी इस परियोजना पर यह ट्रायल काफ़ी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। इस वर्ष इस परियोजना का पूरा होने की जो कयास लगाए जा रहे थे उसकी ओर यह साफ तौर पर इशारा करता है। इस परियोजना में दोनों ओर कुल 11 स्टेशन है, जिसमें छः क्रॉसिंग और पाँच फ्लैग स्टेशन सिंगल लाइन वाले बनाए गए हैं। जो सुरंग का कार्य चल रहा है लालसोट से इंदावा के बीच में, यह राजस्थान राज्य की सबसे बड़ी रेल सुरंग है तथा इसका कार्य अब लगभग पूरा होने की कगार पर आ गया है। इसी की वजह से जो यह परियोजना है इसका कार्य बार-बार रुकता रहा। अगले छः महीने के अंदर इस सुरंग का कार्य पूरा हो जाएगा और बारिश के पश्चात में सीआरएस भी किया जा सकता है। पूर्व में क्षेत्रवासियों ने डीडवाना से दौसा और लालसोट से गंगापुर सिटी के बीच में ट्रेन चलाने की मांग की थी, लेकिन जब तक पूरा सेक्शन तैयार नहीं हो पाएगा उस स्थिति में इस सेक्शन में ट्रेनें चलाना संभव नहीं है। तो जैसा कि कहा जा रहा है कि वर्ष के अंत तक इस रेल मार्ग की सौगात क्षेत्रवासियों को मिल जाएगी। इस पर डेमू गाड़ियां शुरुआती तौर पर चलाई जा सकती हैं, क्योंकि अभी विद्युतीकरण का कार्य इस सेक्शन में शुरू नहीं हो पाया है। और भी अपडेट्स इस रेल परियोजना के पाते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी का धन्यवाद।